Hello everyone, this is me Nidhi Gupta, your English coach, and I welcome you all to Sankalp Bharat Foundation YouTube channel. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं mijbil the otter chapter. नाम ही कितना अजीब लग रहा होगा ना आप लोगों को कि मैम ये क्या नाम है। तो ये दोनों ही नाम हमारे लिए थोड़े से फेमिलियर नहीं है, इसीलिए हमें अजीब लगेगा। तो मैं आपको बता देती हूँ, मिजबिल है नाम किसी का, जैसे मेरा निधि है, आपका जो भी नाम होगा, ऐसे ही मिजबिल भी एक नेम है। किसका नेम है? ऑटर का। अब बात आती है कि मैम ये ऑटर क्या होता है, हमने तो कभी नहीं सुना। डेफिनेटली नहीं सुना होगा, क्योंकि otter is not a very common animal. किसी को ये देखने में फॉक्स लग रहा होगा, कोई बोलेगा मैम कैट की तरह लग रहा है, कोई बोलेगा मैडम बड़ा सा चूहा है, बीवर लग रहा है, है ना, लोमड़ी लग रहा है, गिलहरी लग रहा है, किसी को कुछ भी लग सकता है ये, क्योंकि आपने नहीं देखा है। बट ये एक ऑटर है और इसीलिए आपको इस चैप्टर में इस ऑटर के बारे में पढ़ाया जा रहा है, क्योंकि इतनी अच्छा मैमल का स्पेसी होने के बाद में भी हम इसके बारे में ज़्यादा जानते नहीं हैं। हमारे जो राइटर है ना गेविन मैक्सवेल इस चैप्टर के, वो एक नेचुरलिस्ट है और एनिमल से बहुत प्यार करते हैं। उन्होंने ऑटर के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा हुआ है, उन्होंने एक ऑटर को रखा हुआ है, पालतू मतलब पेट किया हुआ है, इसीलिए उन्होंने ये चैप्टर भी आपके लिए लिखा है जिसमें वो आपको ऑटर के बारे में और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे सके। क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलेगी हमें ऑटर के बारे में, ये खाता क्या है, करता क्या है, खेलता कैसे है, कहाँ रहना इसको पसंद है, है ना, एक्टिविटीज़ इसकी क्या है, अगर आप ऑटर रखना चाहते हैं तो आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें आपको इस चैप्टर में पढ़ने को मिलेंगी। अब मैं आपको लिटरेचर पढ़ाते टाइम हमेशा बताती हूँ कि देखो लिटरेचर दो तरीके की होती है मेजरली, एक होती है फिक्शन, एक नॉन फिक्शन। फिक्शन में आप स्टोरीज पढ़ते हैं, जो स्टोरीज बनाई जाती हैं, फेक होती हैं, फैब्रिकेटेड होती हैं, हीरो होता है, हीरोइन होता है, विलन होता है, राइट। एक होता है नॉन फिक्शन। ये जो नॉन फिक्शन है, यहाँ आपको रियल लाइफ अकाउंट्स पढ़ने को मिलेंगे, मे बी किसी के ट्रैवलॉग पढ़ने को मिल जाएगा, किसी की बायोग्राफी, किसी की ऑटोबायोग्राफी पढ़ने को मिल जाएगी, मे बी कोई डॉक्यूमेंट्री मिल जाएगी, मे बी कोई इंटरव्यू पढ़ने को मिल जाएगा, बट वो रियल होगा, फेक नहीं होगा। तो ये जो चैप्टर है ये नॉन फिक्शन में लाई करता है। ओके, नॉन फिक्शन कैटेगरी में फॉल करेगा ये चैप्टर। जो हमारे गेविन मैक्सवेल इसके जो कैरेक्टर राइटर हैं, ये बता रहे हैं कि इन्होंने जब ऑटर को पाला या ऑटर रखने का सोचा तो कैसा फील हुआ और इन्होंने क्या क्या किया, ये आप पढ़ोगे। अब बात करते हैं कि मैम ऑटर होता क्या है, हमने नहीं देखा, प्लीज़ थोड़ा आइडिया तो दो। तो देखो, क्या आपने कभी अपने पेरेंट्स को, कभी अपने दादा दादी को ऊद बिलाव वर्ड यूज करते देखा है? ऊद बिलाव क्या होता है? ऊद बिलाव ऑटर को ही हिंदी में बोलते हैं। तो बच्चों के लिए ऊद बिलाव वर्ड बहुत यूज किया जाता है। And I personally remember this कि मेरी दादी है, मुझे ऊद बिलाव बोलती थी। क्यों बोलती थी? Because ये जो ऑटर होता है ना, ये बच्चों की तरह उछलता रहता है, इसको मस्ती करना बहुत पसंद है, यहाँ भागेगा, वहाँ भागेगा, वहाँ उछलेगा, यहाँ उछलेगा, जैसे बच्चे करते हैं। इसको पानी बहुत पसंद है, अगर इसे पानी दिख जाएगा यहाँ छप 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 स्प्लैशिंग करता रहेगा। ऊद बिलाव का ये काम है और बच्चों का भी ये काम है, इसीलिए बच्चों को ऊद बिलाव बोला जाता है। पहले बहुत बोलते थे, आजकल की जनरेशन को तो पता ही नहीं है इसके बारे में, तो ज़्यादा वो नहीं जानते। चैप्टर को हम पढ़ेंगे ऑटर के नाम से। आज ये हमारे लिए एक ऑटर है, नाम है इसका mijbil.
हमारे जो राइटर हैं वो हैं गेविन मैक्सवेल, और उन्हीं के नाम पे इसकी जो स्पेसी थी उसका भी नाम मैक्सवेलियन पड़ गया था, है ना। तो ये सारी चीज़ें हम लोग आज के चैप्टर में पढ़ेंगे। राइटर के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं और इस बुक के बारे में। तो गेविन मैक्सवेल कौन है? एक ब्रिटिश नेचुरलिस्ट है। मैंने आपको बताया नेचर इनको पसंद है, एनिमल्स इनको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इन्होंने नॉन फिक्शन वर्क लिखा है। वर्क का नाम है ring of bright water. Work का नाम क्या है, इनकी बुक का नाम क्या है? Ring of bright water. ये जो चैप्टर लिया गया है इसी बुक से लिया गया है, क्योंकि इन्होंने इस बुक में देखो क्या लिखा है। This is a book about how he brought an otter back from Iraq and raised in Scotland. तो यहाँ आपको पता चल गया मैक्सवेल जो है इन्होंने क्या किया था, एक ऑटर था इराक से उसको उठा के लाए थे, पेट बनाया था और स्कॉटलैंड में उसको रेज किया था, ठीक है। इसीलिए इन्होंने अपनी सारी मेमोरीज लिखी हैं इस चैप्टर में। तो ये जब आप चैप्टर पढ़ोगे आपको ऐसा लगेगा कि आपको मैक्सवेल सुना रहे हैं कि मैं ऑटर को कैसे लाया, कैसे लाया। अरे मैं वहाँ इराक जा रहा था अपने फ्रेंड के साथ में, वहाँ मैंने अपने फ्रेंड को बोला कि मुझे ऑटर चाहिए, फ्रेंड ने बोला जा इराक में टिग्रिस के आसपास कहीं मिल जाएगा, वहाँ से मैंने ऑटर को उठाया, मेरे घर आया, ये किया वो किया, ऐसे करके लगेगा आपको, आपको स्टोरी सुना रहे हैं। तो जब चैप्टर आप मेरे साथ पढ़ रहे होगे ना तो आपको बिल्कुल ऐसे समझना है जैसे आपको सामने से स्टोरी बता रहे हैं मैक्सवेल कि मैंने क्या किया, कैसे ऑटर को लेके आया, कैसे स्कॉटलैंड लाया, कैसे इंग्लैंड लाया, है ना, कैसे प्लेन में लेके आया इराक से लेके यहाँ तक। तो ये सब कुछ आपको इसमें पढ़ने को मिलेगा चैप्टर के अंदर। तो आप समझ लो कि आपको एक तरीके से कन्वर्सेशन हो रही है और सीधा सीधा आपको बता रहे हैं मैक्सवेल कि इन्होंने ऑटर के साथ में क्या किया और किस तरीके से उसको रेज किया है, ये आप पढ़ोगे। Now, the otter was of previously known subspecies which was subsequently named after Maxwell. तो ऑटर को पहले मैक्सवेल के नाम से भी जाना जाता था क्योंकि इन्होंने ही स्पेसी को ज़्यादा रिकॉग्निशन दिया था। Now ring of bright water sold more than 1 million copies. तो ये जो बुक का नाम है ना जिससे ये चैप्टर लिया गया है जो आप पढ़ रहे हैं, इसके 1 मिलियन से भी ज़्यादा कॉपी सेल आउट हुई थी उस टाइम पे। तो ये अच्छा चैप्टर, मतलब अच्छी बुक थी जिसके अंदर ऑटर के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दी गई थी। इस नाम का भी अपना सिग्निफिकेंस है, पता है क्या? क्योंकि ये जो है ना ये कैमेस्फियरना में रहते हैं। कहाँ रहते हैं? कैमेस्फियरना, ये है जगह का नाम। स्कॉटलैंड की एक जगह है और ये जगह देख के आपको क्या समझ आ रहा है, यहाँ पे पानी है, वेट एरिया है, दलदल है, वेट ग्रास है। और ये कैसी जगह है? ये एक ऐसी जगह है जो ऑटर को बहुत पसंद है भाई। तो इन्होंने बोला कि जब मैं ऐसी जगह ऑलरेडी रह रहा हूँ तो I think मेरे लिए बेस्ट होगा कि मैं एक ऑटर रख लूँ, क्योंकि ऑटर को यही पसंद है। ये देखो सारे ऑटर हैं, ये सब ऑटर के पिक्चर्स आपको मिल जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, ठीक है। So Gavin Maxwell lives in a cottage in Camusfearna in West Highlands in Scotland and when his dog Johnny died, इनका जो डॉग था नाम था जॉनी, उसकी डेथ हो गई। इन्हें बड़ा सैड फील हुआ। इन्होंने पहले सोचा मैं पेट नहीं रखूंगा, फिर ये बोले बिना पेट के काम नहीं चलेगा, अकेला अकेला लगता है। तो ये बोले चलो एक काम करते हैं, डॉग नहीं रखते हैं, इस बार ऑटर रख लेते हैं।
Otter को रखना इजी है ना, आप रेगिस्तान में ऑटर नहीं रख सकते, आप पर्वतों में, पहाड़ के हिली एरियाज में ऑटर नहीं रख सकते। अगर आपको ऑटर रखना है तो वहाँ पानी अच्छा खासा होना चाहिए। क्योंकि ये यहाँ कैमेस्फियरना में रहते थे, इन्होंने डिसाइड किया कि अब मैं ऑटर रख पाऊंगा। So when his dog Johnny died, Maxwell was too sad to keep a dog again, but his life without a pet was lonely, so he decided that he will keep an otter as a pet now. यहाँ से आपका चैप्टर अब स्टार्ट होने वाला है बच्चों। चैप्टर को हम चार पार्ट्स में पढ़ने वाले हैं। पार्ट 1 में हम लोग देखेंगे कि कैसे इन्होंने अपना माइंड बनाया कि ये ऑटर रखेंगे और किस तरीके से ऑटर इनके पास आया, ठीक है। फिर हम लोग देखेंगे ऑटर इनके घर में कैसे कैसे रहता था, कैसे वो हैबिचुअल हो गया। फिर हम देखेंगे उसको लंदन कैसे लाए, फिर हम देखेंगे उसको स्कॉटलैंड कैसे लाए। तो ऐसे करके आपके चार पार्ट्स में ये चैप्टर डिवाइड होगा। मैंने फिर बताया आपको, आपको बस ये समझना है कि राइटर आपको कुछ बोल रहा है, आपको बता रहा है, स्टोरी बता रहा है कि वो ऑटर को स्कॉटलैंड तक कैसे लाया, बस आपको ये समझ लेना है। तो मैं जैसे जैसे चैप्टर को पढ़ती जाऊंगी आप समझते जाना, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन रहेगी, एक एक पॉइंट आपको क्लियर करूंगी। Early in the new year of 1956 I travel to southern Iraq. तो अभी ये हमको बता रहे हैं, आई बोले तो ऑटर, ऑथर, ऑथर कौन हमारा, गेविन मैक्सवेल, ठीक है। तो गेविन मैक्सवेल बोलते हैं कि 1956 के न्यू ईयर के अर्ली टाइम की बात है, मैं इराक गया था। By then it had crossed my mind that I should like to keep an otter instead of a dog. तब तक मुझे समझ आ गया था या मैंने सोच लिया था या डिसाइड कर लिया था कि डॉग नहीं रखूंगा, ऑटर रखूंगा इस बार as a pet animal. And that Camisfierna ringed by water a stone's throw from its door would be an eminently suitable spot for this experiment. Eminently suitable spot, spot जगह, for this experiment. Experiment किस चीज का? ऑटर को रखने का। तो ये बताते हैं कि मैं कैमेस्फियरना में रहता हूँ और इस जगह को बोला जाता है that this is a place ringed by water, मतलब कि कैमेस्फियरना चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है और मेरे घर के जस्ट स्टोन थ्रो पर ही मुझे ये कैमेस्फियरना दिख जाता है, मतलब ये जो एरिया है पानी का दिख जाता है। तो मेरे हिसाब से तो ये बेस्ट टाइम है कि मैं एक ऑटर रख लूँ, क्योंकि ऑटर को चाहिए पानी, वेट ग्रास, दलदल, मडी एरिया, और ये एरिया मेरे घर के जस्ट पास है। स्टोन थ्रो एक फ्रेज हो गया कि पास में ही है, है ना। एक पत्थर फेंकोगे तो कितनी दूर तक जाएगा, इतनी ही पास है। तो बोलते कि इससे तो अच्छा और क्या होगा कि मैं एक ऑटर इस टाइम रख लूँ। तो चलो ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। ऑटर को हर कोई नहीं रख सकता, बट मैं कैमेस्फियरना में रह सकता हूँ तो मैं ऑटर भी रख सकता हूँ। Done. Now when I casually mentioned this to a friend, he as casually replied that I had better get one in the Tigris marshes. Iraq का एरिया है टिग्रिस नदी का नाम है ना, वहां के मार्शेस, दलदल एरिया में जाओ, वहां पे तुमको बहुत आसानी से क्या मिल जाएगा, ऑटर मिल जाएगा। तो ये बोलते हैं कि मैंने कैजुअली जाते टाइम अपने फ्रेंड को बोला था कि यार मैं ना सोच रहा हूँ एक ना ऑटर रख लूँ। तो मेरा फ्रेंड रिप्लाई देता है अच्छा ऑटर रखने का मन है क्या, तो एक काम करो, इराक में जो टिग्रिस का एरिया है ना, नदी के आसपास का जो दलदल एरिया है, वहाँ जाओ, वहाँ पे आपको मॉस्किटोज जैसे होते हैं ना, बिल्कुल वैसे ऑटर मिलेंगे। मॉस्किटोज बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आपको इजीली दिख सकते हैं, वहाँ पे ऑटर भी आपको बड़ी क्वांटिटी में दिखेंगे, because Arab people है ना, and were often tamed by the Arab people. जो अरब पीपल हैं, जो अरब्स हैं, वो क्या करते हैं, टेम करते हैं ऑटर्स को। तो आपको बहुत सारे ऑटर दिख जाएंगे, उठा लाना। तो यहाँ ढूंढोगे अगर अपनी कंट्री में तो नहीं मिलेंगे, तो आपको इराक जाना पड़ेगा और वहां से आप इजीली क्या कर सकते हो, एक ऑटर उठा ला सकते हो। तो ये तो ऑलरेडी इराक जा रहे थे इनके कुछ प्रोफेशनल काम की वजह से, तो इन्होंने डिसाइड किया कि ठीक है वहां से ऑटर भी उठा लाएंगे। तो मैंने फिर आपको बताना है कि पार्ट 1 में जो राइटर है आपको बता रहा है कि वो ऑटर लेके कैसे आया या उसको ऑटर कैसे मिला। तो एक तरीके से स्टोरी की तरह हम इस चैप्टर को पढ़ते जाएंगे। क्लियर हो गया? चलो, तो उसने डिसाइड किया कि ऑटर लाना है और उसके फ्रेंड ने उसको सजेस्ट किया टिग्रिस मार्शेज में जाओ, वहां पर आपको ऑटर मिल जाएगा। मॉस्किटोज जैसे होते हैं बिल्कुल उतने ही क्वांटिटी में आपको ऑटर मिल जाएंगे, क्योंकि वो अरब लोगों के द्वारा टेम किए जाते हैं, मतलब पालतू बना के रखे जाते हैं। We were going to Basra to consulate general. तो ये बोलते हैं कि मेरे ऑफिशियल काम की वजह से मैं बसरा जा रहा था, इराक की एक सिटी है। Collect and answer our mails from Europe, क्योंकि यूरोप से हमारे लिए कुछ मेल आ रही थी, इन्फॉर्मेशन आ रही थी और वो हमें कलेक्ट करनी थी। तो मेरा फ्रेंड और मैं हम दोनों जा रहे थे और हम वहाँ पहुँच गए। At the consulate general we found that my friend's mail had arrived but mine had not. तो जब हम ऑफिशियल काम से वहाँ बसरा पहुँचे, मुझे पता चला कि मेरे फ्रेंड का इन्फॉर्मेशन और मैसेज तो आ गया है, बट मेरे लिए जो मैसेज आना था वो अभी नहीं आया है। इसका क्या मतलब हुआ, मुझे कुछ समय तक बसरा में रुकना पड़ेगा। ऐसे में ही इनको और आइडिया आया कि चलो फिर ऑटर के बारे में ज़्यादा जानकारी ली जाए। I cabled to England and when 3 days later nothing had happened, I tried to telephone. तो ये बोलते हैं कि वो जो मेल आनी थी उसके लिए मैंने इंग्लैंड को कॉल किया, 3 दिन तक वेट भी किया, कुछ फेस्टिवल टाइम था तो उन लोगों ने रिप्लाई नहीं किया। फिर मैंने क्या किया, और ज़्यादा वेट किया और फिर मैंने टेलीफोन भी किया। The call had to be booked 24 hours in advance. तो बता रहे हैं कि अगर किसी को कॉल करना है तो 24 घंटे पहले आपको बुक करनी पड़ेगी। On the first day the line was out of order, out of order हो गई थी लाइन, मतलब कलेक्शन नहीं बन रहा था। फिर क्या हुआ, on the second day exchange was close for a religious holiday. तो दूसरे दिन मेरे को कॉल करनी थी पर जो हमारा एक्सचेंज एरिया था कम्युनिकेशन का वो ऑफ हो गया था, कोई रिलीजियस हॉलीडे आ गया था। On the third day there was another breakdown. Third day भी कोई पंगा पड़ गया, स्यापा पड़ गया, मैं कनेक्शन ही नहीं जुटा पा रहा था, बात ही नहीं कर पा रहा था जहाँ से मेरी मेल आनी है यूरोप से। तो इस वजह से मुझे बसरा में पूरा 1 वीक हो गया रहते रहते। My friend left, मेरा फ्रेंड तो लीव कर गया, and I arrange to meet him in a week's time. और हमने डिसाइड किया चल तेरा काम हो गया, तू तो चला जा, मैं एक हफ्ते बाद तेरे से फिर मिलूंगा। Few days later my mail also arrive. तो ऑलमोस्ट एक हफ्ते के बाद इनकी मेल भी आ गई थी और फाइनली इनका बसरा में काम खत्म हो गया था। अब ये क्या करेंगे, वापस जाएंगे स्कॉटलैंड, क्योंकि कहाँ रहते हैं, स्कॉटलैंड में रहते हैं। बसरा क्यों आए थे, कंसुलेट जनरल में ऑफिशियल काम करने आए थे।
ठीक है, काम हो गया, आज फाइनली हो गया। फ्रेंड का तो पहले हो गया था, इनका अभी हुआ। अभी हमें क्यों बता रहे हैं सारी चीज़ें, जस्ट एक तरीके का नॉन फिक्शनल स्टोरी है, तो समझ लो कि एक इंफॉर्मेशन की तरह अपनी पर्सनल लाइफ को हमारे साथ डिस्कस कर रहे हैं कि मेरे साथ में क्या क्या हुआ। एक डायरी एंट्री की तरह भी आप इसे मान सकते हैं। इन्होंने लिखा है कि मेरे साथ साथ क्या क्या हुआ बेसिकली, जैसे एन फ्रैंक ने लिखी थी अपने बारे में, ऐसे ही इन्होंने लिखी है अपने बारे में। I carried it to my bedroom, अच्छा सॉरी, हाँ ठीक है। I carried it to my bedroom to read and there squatting on the floor were two Arabs. Interesting line है एंड इंपॉर्टेंट लाइन है। तो बोलते हैं कि मेरा लेटर जब आया था, I carried it to my bedroom, मैं बेडरूम में गया अपने लेटर को लेके और मैं उसको पढ़ने लगा। पर जैसे ही मैं बेडरूम में गया, मैंने देखा कि वहां पे दो अरब लोग खड़े हुए हैं और स्क्वैट करके बैठे हुए हैं। स्क्वैट मतलब अपने नीज के ऊपर बैठे हुए हैं। Besides them lay a sack that squirmed from time to time. तो उन्होंने देखा कि उनके जस्ट पास में एक सैक रखा है, बोरा रखा है, है ना, और वो क्या कर रहा है, हिल रहा है, शेक कर रहा है, ट्विस्ट कर रहा है टाइम टू टाइम। मतलब उस पैकेट के अंदर कुछ है, क्या है, ऑटर है। अरब लोग हैं तो ऑटर होगा। They handed me a note from my friend, here is your otter. कौन सा वाला फ्रेंड? वही वाला जो 1 वीक पहले जा चुका है ऑलरेडी। तो जब इन्होंने कैजुअली अपने फ्रेंड को मेंशन किया तभी उसने प्लान बना लिया होगा कि जहां भी मुझे ऑटर मिलेगा एक पैक करके इसको दे जाऊंगा। तो जिस दिन ये अपने घर में बैठे हुए थे, अपना लेटर ओपन कर रहे थे, इन्होंने देखा कि बेडरूम में ऑलरेडी दो लोग एक ऑटर को लेके बैठे हुए हैं। इन्होंने एक नोट जिसपे कुछ लिखा हुआ था हमारे ऑथर को दिया और चले गए। उसने खोला और पता लगाया कि ये मेरे फ्रेंड ने ऑटर गिफ्ट किया है। अब ये इस बैग को, पैकेज को खोलेंगी और उसके अंदर से क्या निकल के आएगा, ऑटर निकल के आएगा। तो ये आपको पार्ट 1 में बताया जाता है कि ऑटर निकल के कैसे आता है, मतलब उनके पास आ कैसे जाता है। अब हम लोग पढ़ेंगे पार्ट 2। इसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं कि जो ऑटर है वो दिखने में कैसा था, इन्होंने कैसे कैसे उसको सिखाया, नहलाया, है ना, और कैसे वो इनके साथ में पहले तो अनफ्रेंडली था लेकिन बाद में थोड़ा थोड़ा फ्रेंडली हो गया। ठीक, तो बसरा में ऑटर के साथ उनके क्या कनेक्शन बने, किस तरीके से एक दूसरे के लिए ये लोग थोड़े फेमिलियर हो गए, उसके बारे में हम पार्ट 2 में पढ़ने वाले हैं। With the opening of that sack began a phase of my life that has not yet ended. तो that has not yet ended मतलब आज भी एंड नहीं हुई है। तो उस दिन जिस दिन मैंने ऑटर को लिया था तब से लेके आज तक मेरे पास ऑटर है, ये बताना चाह रहे हैं। आज तक मतलब जब इन्होंने चैप्टर लिखा है तब की बात कर रहे हैं। तो बोल रहे हैं जिस दिन मैंने वो पैकेज को खोला उसी दिन से मेरा नया फेज ऑफ लाइफ शुरू हो गया था, क्योंकि अब मैं अकेला नहीं था, मेरी लाइफ में एक ऑटर आ चुका था, है ना। तो एक नई लाइफ हमारी शुरू होने वाली थी। वो ऐसी लाइफ है जो अभी तक एंड नहीं हुई है, and may for all I know not ended before I do. और ये तब तक एंड नहीं होगी जब तक मैं नहीं चाहूंगा, मतलब मैं ऑटर के साथ बहुत खुश हूँ। It is in fact a It is in fact a thraldom to others, an otter fixation that I have since found to be shared by most other people who have ever owned one. तो बोल रहे हैं कि ये जो है ना ऑटर को लेना, ये एक क्या है, एक तरीके की अलग ही फीलिंग है। And I love to have an otter with me. तो मैं ऑटर के साथ में बहुत ज़्यादा खुश हूँ, राइट। जिनके भी पास में ऑटर होता है वो जानते हैं कि ऑटर को रखना, उसके साथ में कडल करना, उसके साथ खेलना एक बहुत ही अलग तरीके की फीलिंग होती है। So I just love it and I can very well relate with the people who own an otter. But क्या सब लोग ऑटर को ओन करते हैं? ना, कई लोगों को तो इसके बारे में पता भी नहीं है और बाकी लोग ये भी नहीं जानते कि ऑटर को ओन करने के लिए करना क्या होता है। तो ये बोलते हैं कि मैं बताऊंगा आपको आज के चैप्टर में कि कैसे करना है। So the creature that emerged from the sack, emerged मतलब बाहर निकलना, तो बोलते हैं कि जो क्रिएचर एक जानवर टाइप का सा बाहर निकला सैक के अंदर से, on the spacious tiled floor of the consulate bedroom. तो जो मेरा बेडरूम था वहां पर एकदम से क्या हुआ, एक अजीब सा एनिमल बाहर निकलता है, टाइल्ड फ्लोर पे जाके बैठ जाता है बेडरूम में। Resembled most of all a very small medieval conceived dragon. तो ऐसा लग रहा था जैसे मीडिएवल टाइम में, पुराने टाइम में, है ना, मीडिएवल हिस्ट्री में जो ड्रैगन होते हैं ना, कुछ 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 देखने में ऐसा लग रहा था। तो बोलते हैं कि मैं खुद नहीं समझ पा रहा था कि ये क्या है, ड्रैगन की तरह छोटा सा स्मॉल सा ड्रैगन लग रहा था। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर मट्टी वट्टी जमी हुई थी पूरी ना, गंदा था, मडी एरिया से उठ के आया था। तो बोलते एकदम ड्रैगन की तरह रिजेंबल कर रहा था, बिलीव ही नहीं हो रहा था। एक मिथिकल क्रिएचर है ना ड्रैगन, तो बोल रहे हैं बिलीव ही नहीं हो रहा था कि मेरे सामने ऑटर खड़ा हुआ है। तो फाइनली इनके पास में ऑटर अब आ गया है। उसके बारे में और बताते हैं। From the head to the tip of the tail he was coated with symmetrical pointed scales of mud. तो हेड से लेके, सर से लेके पैर तक वो मड में है ना, पूरा घिरा हुआ था। ऐसा लग रहा था मड की आर्मर पहनी हुई है, कवर पहना हुआ है। Between whose tips was visible a soft velvet fur like that of a chocolate brown mole. और धीरे धीरे वहां पे क्या दिखाई दे रही थी, जगह जगह पे उसका जो फर है एकदम चॉकलेट कलर का सॉफ्ट सा फर वाली उसकी बॉडी दिखाई दे रही थी। तो इन्होंने बताया कि जब मैंने ऑटर को देखा तो वो पूरा कीचड़ में गंदा हो रखा था। He shook himself and I half expected a cloud of dust. तो बोलता है जैसे ही उसको मैंने बाहर निकाला उसने अपने आप को शुक किया। आपने देखा कभी डॉगी को शेक होते हुए, तो वो उसकी जितनी भी गंदगी होती है सब इधर उधर फैल जाती है। तो कहते हैं एक almost a cloud of dust मेरे ऊपर आके गिरा जब मैंने उस ऑटर को देखा, जब वो अपने आप को हिला रहा था। It was not for another month that I managed to remove the last of the mud and see the otter. तो बोलते हैं कि मुझे ऑलमोस्ट एक महीना लग गया सफाई कर करके, तब जाके मुझे प्रॉपर ऑटर दिखाई दिया, नहीं तो उसमें इतनी डस्ट थी कि रोज नहलाने के बाद में भी उसकी डस्ट खत्म नहीं हो रही थी, इतनी ज्यादा मडी एरिया में से वो आया था। As it were in his true colours. Finally मैंने उसके ट्रू कलर्स को देखा, मतलब एक्चुअल ऑटर दिखने में कैसा है। एक महीना लग गया प्रॉपर ऑटर को देखने में, ये यहाँ पे आपको राइटर बता रहे हैं, ठीक है।
Mijbil as I called the otter, फिर मैंने उसका नाम रखा Mijbil. In fact of a race previously known to science was at length christened by zoologist. नाम क्या था उसका? ल्यूट्रोगेल पर्सिपिसिलेटा मैक्सवेली और मैक्सवेल्स ऑटर, राइट। तो ये उसका जूलॉजिस्ट नेम है। तो बोल रहे हैं कि मैंने जो ऑटर रखा था ना वो कौन सा वाला था, वो था पर्सिपिसिलेटा वाला, जो भी स्पेसी है उसकी कैटेगरी में फॉल करता था। और ये मेरा ऑर्डर था, नाम साइंटिफिक नेम बताया है और याद करने की जरूरत नहीं है, इतना पेपर में नहीं पूछा जाएगा। और उसका नाम मैंने जो रखा वो मैंने उसका नाम रखा mijbil. तो इनके पास में जो ऑटर था उसका नाम mijbil था। क्लियर हो गया? चलो, now for the first 24 hours Mijbil was neither hostile nor friendly. अब बता रहे हैं कि mijbil को नहलाया धुलाया, अपने पास बुलाया, तो पहले 24 आवर्स में, पहले दिन ना तो वो मेरे साथ में बहुत फ्रेंडली हो रहा था और ना मेरे ऊपर अटैक कर रहा था या दूर भाग रहा था, बस न्यूट्रल था। mijbil को समझ ही नहीं आ रहा था कि मुझे रिएक्ट कैसे करना है और ना राइटर को समझ आ रहा था कि उनको रिएक्ट कैसे करना है। So he was simply aloof and indifferent. तो वो कैसा हो गया था, ऑलमोस्ट इंडिफरेंट था, मतलब उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा था कि वो कहाँ है, तो दूर दूर भाग रहा था। अलूफ मतलब दूर भागना, तो राइटर से थोड़ा दूर भाग रहा था। Choosing to sleep on the floor as far as from my bed as possible. तो बोल रहे हैं कि मेरे बेड से जितना दूर हो सके उतना दूर चला जाता था और सोता रहता था। 24 आवर्स उसने यही किया, क्योंकि वो बहुत ही एनवायरनमेंट में एडजस्ट होने की, एक्लिमेटाइज होने की कोशिश कर रहा था। आया है टिर्गिस से, जहां भी पानी में रहता है, और अब तुमने रूम में ला के डाल दिया है उसको, तो वो समझ नहीं पा रहा था कि कैसे रिएक्ट करना है। The second night Mijbil came to my bed in the small hours. तो अब बताया है कि सेकेंड नाइट में क्या हुआ, एक दिन तो निकल गया 24 आवर्स का, फिर जो दूसरी रात आई तो mijbil मेरे पास आया in the small hour, night का टाइम था, and remained asleep in the crook of my knees, मेरे नीज के बीच में आ गया और सो गया। Okay, until the servant brought tea in the morning. और क्या किया उसने, सुबह तक मेरे पास ही सोता रहा, और जब सुबह सर्वेंट आया ना मॉर्निंग में टी लेके, तब वो जगा। And during the day he began to lose his apathy and take a keen and much too keen interest in his surroundings. तो दूसरे दिन की जो सुबह हुई तब धीरे धीरे वो बाकी की चीजों में इंटरेस्ट दिखाने लगा, है ना। एपैथी का क्या मतलब हो गया, एब्सेंस ऑफ इंटरेस्ट, मतलब पहले वो इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा था, लेकिन दूसरे दिन की जो सुबह हुई तो उसने अपनी सराउंडिंग को देखने शुरू कर दिया। तो चीजें उठाना या देखना या ऑथर के पास आना, राइटर गेविन मैक्सवेल के पास, तो ये चीजें अब वो करने लगा। स्लोली स्लोली उसने ये क्या किया, शुरू किया फेमिलियर होना। जैसे पहले दिन तो बिल्कुल नहीं आया, रात को एटलीस्ट चलो तुम्हारे पास आ गया, और तीसरे दिन सुबह उठ के वो थोड़ा थोड़ा चीजों को भी ऑब्जर्व करने लगा। I made a body belt for him and took him on a lead To the bathroom. तो मैंने उसको एक बॉडी बेल्ट पहनाई है ना, बेल्ट पहना दी ताकि उसको मैं चेन कर सकूं, और फिर मैं उसको बाथरूम में लेके गया। Where for half an hour he went wild, वो एकदम वाइल्ड हो गया पानी को देख के। With joy in water plunging and rolling it, तो वो वहीं पर रोल कर रहा है, प्लंज कर रहा है, स्प्लैश कर रहा है, पानी में बहुत मजे से खेल रहा था ऑटर, क्योंकि यही उसका काम है। और यहीं पे राइटर को भी समझ आ गया कि हाँ ये पानी में खेलता है तो इसको खुशी हो रही है। तो हाँ, आधे घंटे तक रोज यही होता था कि राइटर उसको पानी में ले जाता था, वो अपने आप ही पानी देखते ही उछलने कूदने लग जाता था, because this is otter's favourite pastime, मजा आता है उनको, ठीक है। तो पूरे चैप्टर में आपको ये यही बताते रहेंगे कि ऑटर को क्या क्या अच्छा लगा, क्या क्या नहीं लगा। Shooting up and down the length of the bathtub under water and making enough slosh and splash for a hippo. एक हिप्पो की तरह, जैसे हिप्पो होता है तो वो पानी में पड़ा रहता है, तो ये भी पानी में पड़ा हुआ था, पूरी बाथ टब में ऊपर कवर हो गया, अंडर वाटर चला गया, है ना। मेकिंग इनफ स्प्लैश, पानी में स्प्लैश स्प्लॉश करने लगा, मतलब पानी फैलाने लगा। This I was to learn is a characteristic of otters. तो उस दिन मुझे अच्छे से समझ आ गया कि यही कैरेक्टरिस्टिक है ऑटर की, मतलब ऑटर को पानी पसंद है। Every drop of water must be so to speak extend and spread about the place. तो एक एक पानी की बूंद फैल जानी चाहिए चारों तरफ। और क्या होना चाहिए, a bowl must at once be overturn. अगर एक बोल में पानी है तो वो तभी की तभी फैला दो। और if it will not be overturn be set in it. और अगर आप फैला ना सको, जैसे टब हो गया, टब को उल्टा तो नहीं कर सकते, तो उसमें गिर जाओ, टब के अंदर बैठ जाओ, बैठोगे तो पानी बाहर आ जाएगा, है ना। So if it is not to be overturn be set in the splashed in it until it overflows. जब तक पानी बाहर ना आ जाए उसमें खेलते रहो, ये इसका काम था। पानी फैलना चाहिए, पानी सीधा सीधा किसी कंटेनर में रखा ना दिखे, ये इनका मेन काम है ऑटर का। Now water must be kept on the move, हमेशा पानी फैला हुआ दिखे। And made to do thing, कुछ ना कुछ करते रहो वहाँ, एक्टिविटीज करते रहो पानी में। When static, और अगर पानी रुक गया है, it is waste and provoking. Otter को गुस्सा आ जाएगी उसको देखते ही, ऐसे कैसे पानी रुका हुआ, फैलाओ इसको, फेंको इसको। तो बेसिकली ऑटर की एक क्वालिटी आपको क्या पता चल गई, उसको जहां पानी दिख जाएगा वो पानी को फेंकेगा, फैलाएगा, वहां पे स्प्लैश स्प्लोश करेगा और पानी में मजे लेगा, एंजॉय करता है, वाइल्ड हो जाता है पानी देखते ही। ये ऑटर की क्वालिटी है। आपको कौन बता रहा है? गेविन मैक्सवेल। क्यों? क्योंकि जब इन्होंने ऑटर को पाला था तो ये एक दिन जब उसको वॉशरूम में लेके गए थे तो उन्होंने नोटिस किया कि ऑटर पानी में बहुत खुश है। अब क्या हुआ? 2 days later, Mijbil escaped from my bedroom as I entered it, and I turned to see his tail disappearing round the bend of the corridor that led to the bathroom. तो दूसरे दिन, 2 दिन बाद इन्होंने देखा कि मैं बेडरूम में था लेकिन मुझे mijbil दिखाई नहीं दिया। मुझे थोड़ा सा दिखा कि mijbil की जो टेल है वो दिख रही है कहीं जाते हुए, और फिर टेल भी डिसअपियर हो गई। तो mijbil कहाँ जा रहा था? कॉरिडोर में होते हुए मेरे बाथरूम में जा रहा था। mijbil को अब दिख गया था कि बाथरूम इधर साइड है, तो वो बेडरूम से बाथरूम में फटाफट से चला जाता था।
By the time I got there he was up on the end of the bathtub. तो जब तक मैं बाथरूम में पहुंचा उसके पीछे पीछे वो ऑलरेडी बाथ टब में बैठ चुका था। And fumbling at the chromium taps with his paws. तो वो क्या कर रहा था, फम्बलिंग कर रहा था, मतलब कि जो टैप है ना क्रोमियम का, उसको खोलने की कोशिश कर रहा था। I watched amazed. In less than a minute he had turned the tap for enough to produce a tickle of water. और मैं वहां खड़े खड़े देख रहा हूँ कि ये कर क्या रहा है, और mijbil ने एक सेकंड के अंदर अंदर वो पूरा टैप खोल दिया और पूरा पानी नीचे आके फैलने लगा। And after a moment or two achieving the full flow, धीरे धीरे बहुत सारा पानी आने लगा और वो खुश हो गया, उसको यही चाहिए था। तो खाली बैठे बैठे वो वॉशरूम में चला जाता था, नल अपने आप से ओपन करता था और पानी से नहाने लग जाता था। He had been lucky to turn the tap the right way this time. On later occasions he would sometimes screw it up still tighter. <laughs> तो जैसे नल अगर ऐसे खुलता है ना, तो कभी कभी वो क्या करता था, mijbil है ना, मतलब ऑटर है, उसको क्या पता नल कैसे खुलना है, कभी कभी वो उसको और ज्यादा टाइट कर देता था। फिर क्या करता था, फिर ज्यादा चिड़चिड़ा हो जाता था। Chittering with irritation and disappointment at the tap's failure to cooperate. तो टैप फेल हो जाता था उसके लिए, मतलब टैप का जो खोलने का तरीका है वो फेलियर हो जाता था, उसको गुस्सा आता था, इरिटेट होता था, चैटरिंग करने लगता था, बोलता था कैसे खुलेगा इसको खोलो, और उसको इरिटेशन की वजह से और ज्यादा वाइल्ड हो जाता था। तो इस बार उसने सही खोल लिया, अदरवाइज कभी कभी तो वो उसको उल्टा खोलता था, तो वो टाइट हो जाता था खुलने की जगह। तो ये आपको बताया है कि mijbil किस तरीके से पानी से बहुत ज्यादा प्यार करता है और ऑल the time क्या चाहता है, बस पानी में रहे, पानी के साथ खेले। तो बेडरूम से लेके वॉशरूम बाथरूम तक का जो रास्ता है वो उसने देख लिया था और उसका बस यही रहता था, बार बार मैं पानी में जाऊं और खेलूं और मस्ती करूं। ठीक है, तो पूरे आपको 2-3 स्लाइड्स में mijbil की एक ही क्वालिटी है अभी तक जो बताई गई है, that is to play with water. Second part चल रहा है जहां हम लोग बसरा में हैं और राइटर देख रहा है कि mijbil को क्या क्या चीजें पसंद है। Very soon Mij would follow me without a lead and come to me when I called his name. अब धीरे धीरे क्या होने लगा, mijbil के साथ में काफी समय हो गया था, तो जब भी मैं उसको बुलाता था नाम से वो मेरे पास आ जाता था, और बाहर भी घूमने जाता था तो मैं बेल्ट नहीं लगाता था, बोलता था चल ऐसे ही चल। He spent most of his time in play, पूरे दिन खेलता रहता था। He spent hours shuffling a rubber ball round the room like a four-footed soccer player. तो फोर फुटेड क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि जो सॉकर प्लेयर ह्यूमन बीइंग है उसके दो पैर होते हैं, लेकिन ये इसके चार हो गए क्योंकि ये एक एनिमल है। तो ऐसे करता था जैसे animal four footed soccer player है, और इस तरीके से क्या करता रहता था, पूरे दिन बॉल के साथ शफलिंग करता रहता था। रबर बॉल दे रखी थी मैंने उसको खेलने के लिए, ठीक है। So as a four-footed soccer player using all 4 feet to dribble the ball and he could also throw it. तो वो उसको ड्रिबल करता था, बॉल को ड्रिबलिंग करना जैसे बास्केटबॉल में करते हैं, तो उसको रोल करता था बॉल को और ऐसे एक्टिव होता था बॉल के साथ में जैसे पता नहीं कितना खुश हो, बहुत मजा आता था उसको बॉल के साथ खेलना। And he could also throw it, फेंकता भी था बॉल को, इधर फेंका, इधर से फिर मैंने फेंका, तो मेरे साथ भी खेलता था। With a powerful flick to the neck, neck से जोर से मारता था और बॉल दूर तक गिर जाती थी। To a surprising height and distance, दूर तक। मैं भी सरप्राइज हो जाता था कि एक ऑटर इतनी बढ़िया तेज बॉल कैसे थ्रो कर सकता है। But the real play of an otter is when he lies on his back. तो यहाँ आप राइटर आपको बताते हैं कि बॉल से खेलता था, रबर बॉल थी, मजे लेता था, वो सब तो ठीक है, लेकिन एक ऑटर का एक्चुअल गेम पता है क्या होता है? जब वो बैक पे लेट जाता है and juggle with small objects between his paws, और अपने चारों पॉज के अंदर कोई ऑब्जेक्ट लेगा, बॉल लेगा या कोई भी चीज लेगा, उसको जगल करेगा। जैसे आपने देखा जोकर को जगल करते हुए बॉल्स को, दो तीन बॉल ले लेगा और तीनों को ऐसे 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 जगल करेगा अपने हाथों में, एक उठाएगा, दूसरी गिरेगी, तीसरी उठाएगा। तो ये ऑटर का फेवरेट काम है। ये राइटर हमें बताते हैं कि घंटों बैठे बैठे ऑटर यही कर सकता है। So marbles were Midge's favourite toys. Marble से है ना, पत्थरों से, स्टोन के मार्बल से mijbil यही खेलता था। He would lie on his back rolling two or more of them up and down his wide flat belly without ever dropping one to the floor. तो दो तीन मार्बल ले लेगा और 2 घंटों तक उनको जगल करता रहेगा और एक भी मार्बल जमीन पे नहीं गिरेगा, ना उसकी बेली पे गिरेगा, है ना, without ever dropping one to the floor. और बहुत टाइम तक, घंटों भर तक जगलिंग करता रहेगा। ये उसके खेलने का तरीका था। तो अब आपको क्या पता चला, एक तो वो किससे खेलता था, पानी से। दूसरा वो क्या करता था, रबर बॉल से खेलता था, है ना, फुटबॉल की तरह। तीसरा वो क्या करता था, मार्बल्स को जगलिंग करके खेलता था, लाई कर जाता था बैक पे और घंटों ऐसे ही मस्ती करता रहता था। अब बसरा में रहते रहते राइटर को बहुत टाइम हो गया था और अब टाइम था इसको अपने घर ले जाने का। तो यहाँ पे आपको जो गेविन मैक्सवेल हैं वो बताएंगे पार्ट 3 में कि उन्होंने प्लान किया कि चलो फाइनली अब इसको लेके चलते हैं। अब प्लेन में ह्यूमन बींग्स के लिए जाना तो आसान है, पर क्या एनिमल को इजीली ले जाया जाता है? आपको दुनिया भर की राइटिंग टास्क करने पड़ेंगे और परमिशन लेनी पड़ेगी, तब जाके आप एक mijbil को प्लेन में बिठा के अपनी कंट्री में ला पाओगे। अभी ये इराक में ही है। तो पार्ट 3 में बताया है कि कैसे इसको अपनी कंट्री में वो लेकर आए। The day passed peacefully at Basra. Basra में रहते रहते काफी टाइम हो गया था और बड़ा मजा आ रहा था। But I dreaded the proposal of transporting Midge to England. लेकिन मुझे सच में डर लग रहा था। ड्रेडिंग the proposal, proposal मतलब जो फाइनल हमने डिसाइड किया कि mijbil को इंग्लैंड लेके जाना है, मेरी तो हालत खराब हो गई। एंड टू कैमिस्फियरना, मतलब इंग्लैंड में भी स्कॉटलैंड लेके जाना है उसको, है ना, पहले इंग्लैंड उतरूंगा फिर स्कॉटलैंड जाऊंगा, तो कैसे लेके जाऊंगा मुझे समझ नहीं आ रहा।
The British Airlines to London would not fly animals. और जो ब्रिटिश एयरलाइन थी लंदन वाली, वो कभी भी एनिमल्स को फ्लाई नहीं करती है, तो वहां से तो मैं जा ही नहीं सकता। And from here to London, so the airline instead insisted that Midge should be packed into a box. So British airline तो लेके नहीं जाएगी। सो मैंने क्या किया, I booked a flight to Paris on another airline and from there to London. तो डायरेक्ट लंदन ना जाके मैंने क्या किया, पहले इराक से पेरिस की फ्लाइट करी और फिर पेरिस से दूसरी फ्लाइट करी जो मुझे लंदन तक छोड़ देगी। अच्छा, उसके बाद में भी जो एयरलाइन वाले थे उन्होंने एक कंडीशन रखी। उन्होंने बोला, क्या बोला उन्होंने, उन्होंने बोला that the airline insisted that Midge should be packed into a box. आपको मिज को ऐसे ही नहीं ले जाना देंगे हम, मतलब ऑटर को ऐसे खुले में नहीं ले जाओगे, उसको आपको पैक करना पड़ेगा एक बॉक्स के अंदर। And not more than 18 inches square, और जो आपका बॉक्स है वो 18 इंचेस का ही होगा बस। To be carried on the floor at my feet, और आप अपने बॉक्स को अपने पैरों में रख लोगे और उसके अंदर आपका ऑटर रहेगा, और जब उतरोगे तो ऑटर को बाहर निकाल लेना। I had a box made, फिर मैंने एक बॉक्स बनाया। And an hour before we started, और एक घंटा पहले जब मुझे स्टार्ट करना था, I put Midge into the box, मैंने मिज को क्या किया, बॉक्स में डाल दिया। So that he would become accustomed to it, मतलब उसको आइडिया हो जाएगा, आदत पड़ जाएगी कि हाँ इस बॉक्स के अंदर ही मुझे रहना है। तो एक घंटे पहले मैंने मिज को बॉक्स में डाल दिया। And left for a hurried meal, और मैं जल्दी से चला गया खाना खाने के लिए क्योंकि फिर मेरी सीधी फ्लाइट थी। तो मिज कहाँ जा रहा है अब, लंदन। पहले पेरिस जाएगा फिर पेरिस से लंदन जाएगा, ठीक है। और जब लंदन जाएगा तो किस में जाएगा, बॉक्स के अंदर। 18 स्क्वायर इंचेस का एक स्क्वायर बॉक्स है और उसको बॉक्स को मैं पैरों पे रख लूंगा और वहां mijbil रहेगा। इस तरीके से कैसे भी करके मैंने क्या किया, फाइनली मिज को लंदन ले जाने का तरीका ढूंढ लिया। फिर क्या हुआ, When I returned, there was an appalling spectacle that there was complete silence from the box. Spectacle नज़ारा, appalling बहुत ही अजीब सा, तो मतलब बहुत सरप्राइजिंग एक तरीके से, शॉकिंग सीन था उनके लिए। तो बोलते हैं कि जब मैं वापस आया खाना खा के तो मुझे एक बड़ा ही शॉकिंग सा सीन दिखाई दिया। There was complete silence from the box, box में एकदम साइलेंस हो गया था। But from its air hole and chinks around the lid, blood had trickled and dried. लेकिन उसके किनारों पे ब्लड लगा हुआ था और सूख गया था, है ना। बॉक्स में से क्या निकल रहा था, ब्लड निकल रहा था, बहुत सारा ब्लड निकल रहा था एयर होल्स में से, जो मैं होल बना के गया था ना एयर के, ताकि वो सांस ले सके, उनमें से ब्लड निकल रहा था। I whipped up the lock and tore open the lid, तो मैंने लिड को खोला बॉक्स के, टोर ओपन किया, वाइप किया, पोंछा, खून वून वहां से साफ किया। And Midge exhausted and blood spattered, Midge ने क्या कर रखा था, पूरा पूरा ब्लड में स्पैटर हो रखा था, मतलब वहां पे खून हो रखा था और एग्जॉस्ट हो गया था, थक गया था। क्या कर रहा था मिज, मिज ना बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था, तो उसने सारा बॉक्स फाड़ दिया, है ना, जो मिज को ले जाने का था, तो बॉक्स को फाड़ दिया, सब किनारे विनारे उसके लग गए, उसके खून निकल आया और वो बहुत परेशान हो गया।
Whimpered and caught at my leg, और बड़ा ही दुखी सा होके थोड़ा थोड़ा सा रो रहा था। विम्परिंग करना मतलब क्राई करना, और मेरे पैरों से आके चिपक गया। वो डर गया था, उसे लगा पता नहीं मुझे कहाँ लेके जा रहे हैं या मुझे बॉक्स के अंदर क्यों बंद किया है। एनिमल है ना, उसको नहीं आइडिया है कि आप उसको बंद कर दोगे तो वो एकदम बॉक्स में ब्लड ब्लड हो जाता है। He had torn the lining of the box to shred. तो उसने क्या किया था, पूरे बॉक्स की जो लाइनिंग है, अंदर का जो एरिया है, सारा फाड़ दिया था। When I removed the last of it so that there were no cutting edge left. और मैंने क्या किया, जब इसने जो सारा चीड़ फाड़ मचा दी थी तो मैंने सब साफ किया ताकि इसको फिर से चुभ ना जाए। तो फाइनली मैंने मिज को फिर से उसी बॉक्स में डाला। It was just 10 minutes until the time to flight. तो फ्लाइट के लिए बस 10 मिनट बचे थे। And the airport was 5 miles distance. 5 मील तक अभी हमें, माइल्स तक अभी जाना था एयरपोर्ट के लिए। I put the miserable Midge, miserable मतलब दुखी सा मिज था, बट मुझे उसको रखना पड़ा अपने बॉक्स के अंदर। That box holding down the lid with my hand. और मैंने लिड को क्या अपने हाथों से होल्ड किया हुआ था, क्योंकि लिड तो टूट गई थी, तो हाथ से पकड़ के मैं उसको लेके गया, फटाफट से बैग में रखा, टैक्सी में बैठा और एयरपोर्ट की तरफ निकल गया। 10 मिनट बचे हैं, फ्लाइट जाने वाली है। I sat in the back of the car with the box besides as the driver tore through the street of Basra. Tore through, भगा के लेके गया स्ट्रीट पे, बसरा की स्ट्रीट पे जो मेरा ड्राइवर था जोर से भगा के मेरी गाड़ी लेके गया, क्योंकि ऑलरेडी मैं लेट हो रहा था। Just like a bullet. The aircraft was waiting to take off. Aircraft निकलने ही वाला था, जो मेरा वाला प्लेन था, मेरे लिए ही वो लोग वेट कर रहे थे। I was rushed through it by infuriated officials. मुझे जहाँ जहाँ के जो लोग थे वो इन्फ्यूरिएटेड हो रहे थे, इन्फ्यूरिएट मतलब गुस्से में थे, मेरी वजह से फ्लाइट रुकी हुई थी, बार बार आवाज़ दे रहे थे लास्ट पैसेंजर लास्ट पैसेंजर। और मैं जैसे ही एयरपोर्ट पे पहुंचा, मैंने जल्दी से क्या किया, अपने आप को प्लेन में लेके गया, और जो ऑफिशियल्स है वो गुस्से से मुझे देख रहे थे। Luckily the seat booked for me was at the extreme front. अंदर जाके मैंने देखा कि जो मेरी सीट थी वो फ्रंट की थी, तो मुझे थोड़ी शांति मिली कि चलो ज़्यादा पीछे नहीं जाना पड़ेगा, यहीं पे अपना बैठ जाओ। I covered the floor around my feet with newspaper. तो मैंने क्या किया, मेरे फ्लोर जो था नीचे का, मैंने वहाँ न्यूज़पेपर बिछाया। Rang for the air hostess, air hostess के लिए मैंने रिंग बजाई कि आ जाओ मुझे कुछ काम है। जैसे आप जब प्लेन में जाते हो ना तो आप एयर होस्टेस को बहुत आसानी से बुला सकते हो। तो मैंने क्या किया, ring for the air hostess and gave her a parcel of fish. मैंने उसको फिश का एक पार्सल दिया क्योंकि ऑटर फिश खाता है। तो मैंने उसको बोला एक काम करिए मैडम, प्लीज़ इसको फ्रिज में रख दीजिए, जब भी ऑटर को भूख लगी हम उसे खिला देंगे। To keep in a cool place. I took her into my confidence about the event of the last half an hour. फिर मैंने उसको अपना सारा किस्सा बताया कि अभी अभी मैं मिज को लेके आया हूँ और ये मैंने बॉक्स में बंद कर दिया था, बट बेचारा एकदम एग्जॉस्ट हो गया, इसके अंदर ब्लड आ रहा है और मैं चाहता हूँ ये अभी ये कंफर्टेबल रहे, आप प्लीज़ इसके जो फिश हैं उनको कूल करने के लिए रख दीजिए, थोड़ी देर में मैं इसको खिला दूंगा। एयर होस्टेस समझदार थी और काइंड थी, तो वो हमारे ऑथर को थोड़ा सा कंसोल करती है और बोलती है कोई बात नहीं सर, आपका ऑटर मेरी जिम्मेदारी है, हम साथ में इसको फ्लाई कराएंगे from Basra to London, Paris जा रहे हैं पहले, ठीक है।
Okay, I took her into my confidence about the event of the last hour. I have retained the most profound admiration for that air hostess. She was the very queen of her kind. तो बोल रहे हैं कि the air hostess was so good, इतनी अच्छी थी ना कि उसने मुझे बहुत सपोर्ट किया। I have retained the most profound admiration for that girl. मतलब मैं उसको सच में एडमायर करता हूँ, मैं उसको सच में बहुत लाइक करता हूँ, क्योंकि उस दिन उसने मेरी बहुत मदद की। क्या क्या मदद की वो अब आपको पढ़ने को मिलेगा चैप्टर के अंदर कि क्या क्या हेल्प हुई। She suggested that I might prefer to have my pet on my knee. उसने बोला एक काम करिए, आप अपने पेट को अपने नी पे रख लीजिए। Although it was not allowed, airline ने पहले ही बोल दिया था मैक्स को कि आप इसको बॉक्स के अंदर रखेंगे और बॉक्स फ्लोर पे रहना चाहिए। बट एयर होस्टेस काइंड थी तो बोलती है आप इसको अपने नीज पे रख लीजिए, लैप में बिठा लीजिए। And I could have kissed her hand in the depth of my gratitude. और मैं इतना खुश था, काश कि मैं उसका हाथ किस कर लेता। जब उसने मुझे ऐसे बोला ना नी पे बिठा लीजिए, तो मैं बहुत खुश हो गया। But now knowing otter I was quite unprepared for what followed. लेकिन ऑटर तो ऑटर है, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ऊद बिलाव कैसा होता है, उछलता रहता है, सीधा तो बैठेगा ही नहीं कहीं। तो बोलते हैं कि मैंने बिठा तो लिया बट मुझे पता था कुछ तो गड़बड़ होगी। And I was not prepared for that. मैं बिल्कुल प्रिपेयर नहीं था जो हुआ उसके लिए। क्या हुआ था, क्या हुआ था? Midge was out of the box in a flash. जैसे ही मैंने उसको ऊपर रखा बॉक्स को, मिज बाहर निकल आया। He disappeared at high speed down the aircraft, पता ही नहीं कहाँ गया, गायब हो गया। There were squawks and shrieks and a woman stood up on her seat screaming out. वहां पे क्या चिल्लाने की आवाजें आने लगी, श्रीकिंग की आवाजें आने लगी। और वहां पे एक विमेन थी, वो एकदम से खड़ी हो गई, क्राई किया रैट रैट। उसने कहा बड़ा सा मेरे को चूहा देख लिया है अभी, तो एकदम से अजीब सा फील करने लगी। I caught sight of Midge's tail. मैंने एकदम से देखा मिज की टेल मुझे दिखाई दे रही है, पर वो डिसअपियर हो गई beneath the legs of a portly white turbaned Indian. एक इंडियन भी बैठा हुआ था उस प्लेन में, है ना, फैट सा, मोटा सा, ओवरवेट बेसिकली, पोटली। तो वो बोलती है कि एक मैंने वहां पे देखा कि एक तो टर्बन इंडियन मैन है, व्हाइट कलर की टर्बन है, तो उसके नीचे पैरों के वो घुस गया। Driving for it I missed but found my face covered in a curry. तो जैसे ही मैं जा रहा था उसको पकड़ने के लिए, तो जो वो खाना खा रहा था इंडियन, उसका जो करी थी वो मेरे फेस पे गिर गई और सब गंदा गंदा हो गया। हर कोई वहाँ एयरक्राफ्ट में भाग रहा था क्योंकि ऑटर कहीं भी किसी के भी पास चला जा रहा था। अब आपको पता ही है जब आप किसी एनिमल से ज़्यादा फेमिलियर नहीं होते तो आप डरोगे, आप ये थोड़ी कहोगे कोई बात नहीं आजा खेल ले, क्या पता एनिमल है क्या कर दे, तो आप हर कोई डर रहा है, तो हर कोई चिल्ला रहा है। Perhaps, said the air hostess with the most charming smile, it would be better if you resumed your seat and I will find the animal and bring it to you. तो एयर होस्टेस बोलती है हमारे राइटर को कि सर कोई बात नहीं, चिंता मत करिए, आप जाके बैठिए अपनी सीट पे, रिज्यूम करिए वहीं पर, मैं जाऊंगी ऑटर को ढूंढूंगी और आपको लाके दे दूंगी। I return to my seat, मैं अपनी सीट पे वापस आ गया। I was I was craning my neck trying to follow the hunt when suddenly I heard from my feet a distressed chitter of recognition and welcome, and Midge bounded on my knee and began to nuzzle my face and my neck. तो वो बोलते हैं कि मैं ना क्या कर रहा था ना, I was trying to find out, तो मैंने अपनी नेक को क्रेन किया, मतलब मैं ढूंढने लगा, ऐसे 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 चारों तरफ ढूंढ रहा था, कहीं तो मिज दिखेगा, मिज दिखेगा। एकदम से मिज मेरे नीज पे आया, एग्जॉस्टेड था, थक गया था और डर रहा था, और एकदम से मेरे कहाँ फेस पे आके, नेक पे आके नजल करने लगा, ऐसे नाक रगड़ना जो कडल करने का तरीका होता है एनिमल्स का, और आके मेरी लैप पे आके बैठ गया। तो फाइनली मिज वापस आ गया सीट पर अपने आप ही। After an eventful journey Maxwell and his otter reach London where he has a flat. तो फाइनली वो लंदन पहुंच गए। तो बताता है राइटर, बताता है कि फाइनली मैं ये सब ड्रामा होने के बाद में लंदन पहुंच गया और अब मेरे पास में mijbil था। ठीक है, तो mijbil को लेके कहाँ चले गए, अब ये लंदन में आ चुके हैं। अब आपके पास में आएगा पार्ट नंबर 4, जिसमें ये बताएंगे कि लंदन में mijbil के साथ इन्होंने क्या किया या mijbil कितनी एक्टिविटीज इनके साथ करता था, क्या खेलता था, कैसे गेम्स खेलता था, लोगों के क्या रिएक्शन रहे मिज को लेके, ये सब कुछ आप इस चैप्टर में पढ़ोगे अब। ठीक है, so Midge and I remained in London for nearly a month. हम लोग लंदन में एक मंथ तक रहे, फिर स्कॉटलैंड गए। ठीक है, He would play for hours with a selection of toys. क्या क्या थे उसके पास में टॉयज, ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन में आता है, पढ़ लीजिए। उसके पास पिंग पोंग बॉल थी, मार्बल्स थे, रबर फ्रूट्स थे एंड अ टेरापिन शेल थी that I had brought back from his native marshes. तो टिग्रिस के मार्शेस में जहाँ वो था ना, वहाँ से मैं टेरापिन शेल, कॉन्च टाइप से शेल्स भी उठा लाया था जिनसे वो खेलता था। तो ये सारे उसके फेवरेट टॉयज थे जिनके साथ में वो खेलता था। So with the ping pong ball he invented a game of his own. तो पिंग पोंग बॉल से उसने एक गेम इन्वेंट किया। अब देखो बड़ा मजेदार गेम है, क्या था, which could keep him engrossed busy for up to half an hour at a time. आधे घंटे तक वो उसी से खेलता था। क्या खेलता था? A suitcase that I had taken to Iraq had become damaged on the journey home. तो एक सूटकेस था जो मैं इराक लेके गया, वापस लाते लाते वो डैमेज हो गया था, तो वो टूट गया। So that the lid when closed remained at a slope from one end to the another end. तो वो उसमें ये प्रॉब्लम हो गई थी कि अगर मैं उसको बंद करूंगा ना तो जो लिड है ना वो, मतलब जो उसका ऊपर का ढक्कन है, ढक्कन से मतलब ऊपर का जो सूटकेस का जो ऊपर का एरिया होता है वो उसमें एक स्लोप बन गया था, मतलब एक स्लाइडिंग बन गई थी, मतलब आप झूले टाइप से जो होता है तो आप ऊपर कुछ रखोगे तो वो नीचे तक गिरता आएगा, ऐसा कुछ बन गया था। अब मिज क्या करता था, वो जो बॉल थी पिंग पोंग की वो वहां ऊपर रखता था और वो नीचे तक गिरती थी, और उसमें भी वो बड़ा इन्वेंटेड गेम था। कैसे खेलता था उसको देखो।
Midge discovered that if he placed the ball on the top, अगर वो ऊपर रख देगा हाई एंड पे, it would run down to the length of the suitcase, वो नीचे तक गिरती आएगी। ये उसने समझ लिया था कि बॉल ऊपर रखेंगे तो नीचे तक आएगी। तो वो क्या करता था, he would dash around to the other end to ambush its arrival. तो वो क्या करता था, बॉल को ऊपर गिराता था, ऊपर रखता था और वो छोड़ देता था वहां पे, और फटाफट से आता था, एक एम्बश की पोजीशन में खड़ा हो जाता था, मतलब अटैक की पोजीशन में कि तुम आ रही हो, मैं ऑलरेडी यहाँ हूँ तुम्हें धप्पा करने के लिए। तो एक तरीके से उस बॉल को उसने एक लिविंग ह्यूमन बीइंग बना दिया था और उसके साथ प्ले करता था। फिर जाता था, बॉल ऊपर रखता था, इतनी देर में बॉल नीचे आती थी, वहां वापस आके उसको अटैक करता था उसके ऊपर। तो एक तरीके का गेम उसने इन्वेंट कर लिया था बॉल के साथ में। So he would dash around to the other end, ambush मतलब अटैक करना, ambush its arrival, hide from it, crouching to spring up and take it by surprise, surprise कर देता था उसको बॉल को, grab it and trot off with it to the high end once again. तो फिर से उसको उठाता था, फिर से पीछे ले जाता था, है ना, फिर से उसको ट्रॉट ऑफ करता था, मतलब छोड़ देता था, लीव कर देता था, वो नीचे आती थी, फिर उसको एकदम अटैक करता था, डरा देता था, या खुद डर जाता था, एकदम से बॉल आती थी और फिर वापस जाता था। तो यही गेम आधे घंटे तक खेलता रहता था। तो ये एक गेम है जो उसने इन्वेंट किया, ठीक है, ओके। फिर क्या हुआ, outside the house I exercised him on a lead precisely as if he had been a dog. तो मैं आउटसाइड जब उसको घर के अपने ले जाता था तो मैं क्या करता था, एक लीड रख लेता था, मतलब एक उसको बॉडी बेल्ट के साथ बांध के रखता था, जस्ट लाइक डॉग्स के साथ करते हैं बिल्कुल वैसा ही। तो डॉग्स की तरह जैसे हम लोग एक लीड बांध लेते हैं उसके साथ भी बांधते थे। Midge quickly developed certain compulsive habits, कुछ हैबिट थी जो मिज ने सीख ली थी, हैबिट्स बन गई थी उसकी, ठीक है। On these walks in the London street, तो लंदन स्ट्रीट पे जब मैं उसको लेके जाऊंगा कुछ हैबिट थी उसकी। हैबिट्स क्या क्या थी, क्या क्या करता था, like the ritual of a children who on their way to and from home must place their feet squarely on the center of each paving block. तो जैसे सड़कें होती है तो वहाँ ब्लॉक्स बने होते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं ना, जैसे आप एक इमेजिन करो, चेस का बोर्ड इमेजिन करो और आपको डिसाइड करना है कि मुझे वाइट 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 पे ही चलना है, तो आप ब्लैक पे ना चल के क्या करोगे, वाइट वाइट क्रिस क्रॉस चलोगे। बच्चों का ये बहुत मतलब एक आदत होती है, अगर उन्हें कहीं एक पैटर्न दिख जाएगा तो उसी पैटर्न पे पैर रखते रखते जाएंगे, है ना, सीधे नहीं चलेंगे। तो मिच की भी आदत बन गई थी, हर ब्लॉक के ऊपर पैर रखता हुआ जाता था। Must touch every seventh upright of the iron railing, railing होंगी तो हर सेवेंथ रेलिंग को वो टच करता जाएगा। तो ऐसी कुछ मस्ती मस्ती वो करता था। और pass to the outside of every second lamp post, और हर लैम्प पोस्ट के ऊपर क्या करेगा, चढ़ जाएगा या उसको पकड़ के जाएगा लैम्प पोस्ट जो सड़कों पे होते हैं। तो ये एक्टिविटीज हैं जो उसको आदत पड़ गई थी और मैं जब सड़कों पे मेरे साथ चलता था तो करता था। Opposite to my flat was a single storey primary school. तो मेरे फ्लैट के दूर सामने की साइड में एक प्राइमरी स्कूल भी था। Along whose front frontage ran a low wall some 2 feet high. तो उसके जो फ्रंटेज है ना, मतलब जो बाउंड्री है वो कितनी 2 फीट की थी, तो मिज उस पर चढ़ सकता था और स्कूल के बच्चों को डरा भी सकता था। So on his way home, जब हम घर वापस आते थे, but never on his way out, पर जाते हुए नहीं, आते हुए मिज क्या करेगा, Midge would tug me to this wall, मेरे को लेके जाएगा वॉल तक, मतलब खींच खींच के मुझे वॉल तक ले जाएगा, जंप ऑन it, wall पे खड़ा हो जाएगा, and gallop the full length of his 30 yards, 30 yards की जो एरिया है उस पर झपट्टा मारने की कोशिश करेगा, and hopeless distraction both of people and of the staff within, और वहाँ के जो लोग होंगे ना वो सब के सब क्या करेंगे, डर जाएंगे, राइट। तो जंप करता था वॉल पे और कहाँ करता, क्या करता था, वहाँ एरिया में जाके घुस जाता था और सब लोगों को डरा के फिर वापस आ जाता था। तो ये मिज का रोज का काम था। It is not, I suppose, in the way strange that the average Londoner should not recognise an otter. तो बोलते हैं कि मेरे लिए कोई सरप्राइज नहीं था, एक एवरेज लंडनर को भी, मतलब कि लंदन में रहने वाले एवरेज पर्सन को भी नहीं पता होता था कि ये ऑटर है। लोग मुझसे क्वेश्चंस करते थे आके ये कौन है, क्या है, कौन सा एनिमल है, क्या क्या बोलते थे उसको। But the variety of guesses as to what kind of animal this might be came as a surprise to me. हर कोई अलग अलग तरीके से गेस करता था कि ये क्या है। ऑटर बिलोंग टू, अब यहाँ वो बताते हैं कि ऑटर एक्चुअली है क्या। Otter belong to a comparatively small group of animals called mustelines. तो मस्टलाइंस जो होते हैं ना, उनसे ही ऑटर, उन्हीं की ही प्रजाति का है। Shared by the badger, mongoose, weasel, stoat, mink. तो आपने अगर ये नाम सुने हैं तो ये सब मैमल्स हैं, है ना। इन्हीं के जैसा ही इन्हीं की प्रजाति का एक मैमल और है, वो है otter. I faced a continuous barrage of conjectural questions, मतलब मेरे पास में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस थे जो मुझे ऑलरेडी पता था कि ये पूछेंगे। प्री एज्यूम्ड, मतलब मैं जहां भी जाता था ऑटर को लेके, मुझे पता था ये लोग क्वेश्चन करेंगे, ये कौन है, ये बीवर है क्या, ये रैट है क्या, ये कैट है क्या, कुछ भी क्वेश्चन करते थे। So I faced a continuous barrage of conjectural questions that sprayed all the mustelines but the otter. मतलब होता क्या था कि लोग हर नाम ले लेते थे, बस otter नहीं बोलते थे। All other names they would take but not the otter. Most random guesses क्या क्या थे, ये सील है क्या, हाँ बेबी सियाल होता है ना, क्या ये बेबी सियाल है, क्या ये स्क्वेरल है, वॉलरस है क्या, है ना, क्या है ये। रिड्यूस्ड मी टू गिगल, मैं तो हंस जाता था। And outside a dog show I heard a hippo. किसी ने तो एक दिन क्या किया ना, डॉग शो में मैं लेके गया था इसको, किसी ने बोला ओ ये तो हिप्पो है पानी की वजह से, बट हिप्पो भी नहीं है। कोई कहता था बीवर है, कोई कहता था बेयर कब है, कोई कहता था लेपर्ड है।
One apparently that had changed spot and मतलब एक लेपर्ड जिसकी स्पॉट्स नहीं है, and a brontosaur Midge was anything but an otter. Midge को लोगों ने सब बोला, बस ऑटर नहीं बोला। तो बोल रहे हैं कि लंदन में जब मेरे पास ऑटर था तो विश्वास मानो किसी को नहीं पता था कि एक ऑटर है, लोग ऑटर को जानते ही नहीं है। This was very frustrating for Max Gavin Maxwell. अच्छा, फिर last slide. But the question for which I awarded the highest score came from a laborer digging hole in the street. तो एक दिन क्या हुआ, मैं मिज को लेके जा रहा था, एक लेबरर था, लेबर काम कर रहा था, मजदूर, और वो डिगिंग कर रहा था स्ट्रीट पे, होल कर रहा था। उसके हाथ में कुछ कुल्हाड़ी थी जिससे वो डिग कर रहा था। सबसे सरप्राइजिंग क्वेश्चन उसने मुझे पूछा और आज तक मैं इसके ऊपर हंसता हूँ, मोस्ट अवॉर्डिंग क्वेश्चन था। फिर I was still far from him when he laid down his tool. तो जिस टूल से वो डिगिंग कर रहा था उसने वो टूल वहां पे रख दिया और मुझे देखने लगा। मैं बहुत दूर था, I was really far. So उसने अपना टूल रखा, put his hand on the hip, ऐसे करके हिप पे ऐसे रख के खड़े नहीं हो जाते, ऐसे खड़ा हो गया, एंड बिगेन टू स्टेयर, मुझे घूरने लगा, देखने लगा मुझे। एज I Drew near, जैसे जैसे मैं उसके पास आया, I saw his expressions of surprise. मैंने देखा कि वो बड़ा सरप्राइज हो रहा है, मतलब वो मुझे देख रहा है, ऐसे देख रहा है कि क्या है इसके पास में, और बड़ा ही फनी सा यहाँ पे आपको एक्सप्रेशन दिखाई देगा। सो सरप्राइज में था, as though he would have me known that he was not one upon whom to play jokes. तो वो मुझे ऐसे देख रहा था जैसे मैं उसके ऊपर कोई जोक प्ले करने जा रहा हूँ, कोई प्रैंक करने जा रहा हूँ। तो पहले से अलर्ट हो गया कि ये कोई ना मस्ती करने आ रहा है, मैं कोई मस्ती करने थोड़ी जाता था, मैं तो ऑटर को लेके जा रहा था। तो वो एकदम से अलर्टिंग पोजीशन में खड़ा हो जाता है कि ये क्या है, right. So I saw his expressions of surprise and affront as though he would have me known that he was not one upon whom to play jokes. I came abreast of him. He spat, glared and then growled. तो उसने क्या किया, पहले तो spat किया, थूका, मतलब लाइक he was like कि मेरे को पागल मत बना, कौन है तू, क्या कर रहा है। फिर उसने क्या किया, उसने फिर ग्लेयर किया, मतलब मुझे फिर से घूर के देखने लगा, एंड then growled, फिर एकदम गुस्से में चिल्ला के बोलता है, hey mister, what is that suppose to be, क्या है ये तुम्हारे पास, क्या करने आ रहे हो मेरे पास, कोई प्रैंक करने आ रहे हो क्या मेरे पास। और वहीं पे ये चैप्टर फिनिश हो जाता है। तो राइटर बोल रहे हैं कि ये जो एक्टिविटी थी ना, मतलब ये जो स्ट्रेंज इंसिडेंट मेरे साथ हुआ, ये सबसे ज़्यादा अवॉर्डिंग था, मतलब ऐसा तो कभी नहीं हुआ। इससे पहले लोग देखते थे और देख के बोलते थे ये कौन है, चूहा है, बिल्ली है, टाइगर है, लेपर्ड है, क्या है, बट ऐसा कभी नहीं हुआ कि किसी ने ये नहीं बोला कि ये क्या है ये तुम्हारे पास, क्या मजाक चल रहा है ये। तो वो एक मेरे लिए फनी इंसिडेंट हो जाता है। ऐसा बोलना है, ऐसा मानना है हमारे राइटर गेविन मैक्सवेल का। तो आपने नोटिस किया पूरे चैप्टर में अगर आप लोग देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ इतना बताया गया है कि mijbil the otter के साथ उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा। पहले उन्होंने बताया मुझे मिला कैसे गिफ्ट फ्रेंड से, फिर क्या हुआ मैं बसरा में उसके साथ कैसे रहा, फिर थर्ड पार्ट में आपको बताया गया है कि जब उसको प्लेन में लेके जाना था तो कितनी प्रॉब्लम हुई थी। फोर्थ पार्ट में बताया गया है कि जब मैं लंदन में अपने फ्लैट में एक महीने इसके साथ रहा तो मैंने लंदन वालों का बिहेवियर देखा, कोई भी ऑटर को नहीं जानता था और ऑटर किस तरीके से खेलता था और मेरे साथ कंफर्टेबल हो गया था वो भी बताया। Chapter finish. Non fictional chapter है, आपको मैं बता ही चुकी हूँ, इसमें कोई स्टोरी नहीं है, ये रियल अकाउंट है, मतलब सच में ऐसा हुआ है गेविन मैक्सवेल के साथ में और ऑटर के साथ में, वही उन्होंने इस बुक में शेयर किया है आपके साथ। बुक का नाम बताएंगे मुझे जल्दी से, जहां से इस चैप्टर को लिया गया है। चैट सेक्शन में मुझे नाम बताओ फटाफट से उसका। और ठीक है, अब इसके थोड़े से क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं जो आपकी एनसीईआरटी में है, अभी के अभी कर लेते हैं, right. Let's start it. I cabled to England and when 3 days later nothing had happened, I tried to telephone. The call had to be booked 24 hours in advance. ये RTC हो जाएगा आपका, ठीक है। अब मैं इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस करूंगी, आप लोग मुझे आंसर देंगे। तो ये तब की बात है जब राइटर और उसके फ्रेंड बसरा गए थे, कोई जनरल के यहाँ से, कॉन्सुलेट जनरल से इन लोगों का मेल आना था कहीं यूरोप से, तो इनके फ्रेंड का मेल तो आ गया था बट इनका नहीं आया था। तो इन्होंने पहले इंग्लैंड को कॉल किया, केबल किया, कनेक्ट करने की कोशिश की। 3 दिन तक जब कुछ नहीं हुआ, then he try to again telephone and the call had to be booked 24 hours before that. तो 24 घंटे पहले कॉल करनी होती थी। क्वेश्चन है, what did the author cable to England? क्यों किया उन्होंने केबल इंग्लैंड को? Because he wanted to know the status of his mail. उनको जानना था कि उनकी जो मेल आने वाली है वो कब तक आएगी। What happened after 3 days? 3 दिन के बाद क्या हुआ? No reply came, so he tried to telephone the European people. When did the author receive the mail? कब आया? Within the week उनको रिप्लाई आ गया था, तो उसको टाइम लगा। यहाँ आपको आंसर नहीं मिलेगा, आपको चैप्टर पता होना चाहिए, पूरा स्टोरी पता होनी चाहिए। Pick out the word from the passage that means same as sent a message by telegram, right? तो टेलीफोन करने से पहले इन्होंने केबल किया था, तो that would be cabled. Clear हो गया? चलो नेक्स्ट आरटीसी पे आ जाते हैं। The creature that emerged from the sack on the spacious tiled floor of the consulate bedroom resembles most of all a very small medieval conceived dragon. तो ये तब की बात है जब इनके फ्रेंड ने इनको गिफ्ट में ऑटर दे दिया था और इन्होंने देखा कि एक सैक रखा हुआ है जिसमें कुछ तो हिल रहा है। जब इन्होंने खोला तो उसमें से निकला ऑटर। तो बोल रहे हैं कि जो ऑटर निकला वो कैसा लग रहा था, एकदम ड्रैगन की तरह, स्मॉल ड्रैगन की तरह लग रहा था। Question, write the name of the creature which came out from the sack. वैसे तो ऑटर आया है बट हम उसको बोलेंगे small medievally conceived dragon. Whom had he compared to? आप लिखिए क्या निकल के आया, ऑटर, और किससे कंपेयर किया है, इससे कंपेयर किया है। ठीक है। How did the creature came to the at this place? Gift किया था उसके फ्रेंड ने, तो फ्रेंड के थ्रू गिफ्ट आया था। Mention any book written by the writer. आपको नाम ऑलरेडी पता है, मैंने अभी आपको रिंग ऑफ ब्राइट वाटर बता रखी है जो ऑलरेडी है, उसका नाम आप यहाँ लिख सकते हैं। For the first 24 hours Mijbil was neither hostile nor friendly. तो ये तब की बात है जब mijbil के साथ में इन्होंने अपना पहला दिन स्पेंड किया, ना तो mijbil ज़्यादा खुश था ना ज़्यादा परेशान था। Choosing to step on the floor as far from my bed as possible. तो मेरे बेड से जितना दूर हो सके उतना दूर mijbil खेल रहा था और मेरे पास नहीं आना चाहता था। Question, who is Mijbil? कौन है mijbil? ऑटर है। कौन है? Otter. How did he behave the very first day? Neither friendly nor hostile. ठीक है, okay. Did he continue to behave same as the second day? क्या दूसरे दिन भी सेम हुआ? नहीं, दूसरे दिन वो फेमिलियर हो गया था। कैसे पता चलेगा? He came to writer's bed and slept with him, tucked in his knees. Find synonym of the word unfriendly, hostile. ठीक है, सिनोनिम चाहिए ना, हाँ, तो हॉस्टाइल क्या होता है? अनफ्रेंडली बिहेवियर, ये रहा। आगे बढ़े, next. I watched amazed, in less than a minute he had turned the tap far enough to produce a trickle of water. तो मैंने देखा उसने नल खोला, उसमें से पानी निकलने लगा। And after a moment or two achieve the full flow. तो mijbil ने पानी चलाना सीख लिया। क्वेश्चंस देख लें। Okay, who is being addressed here? Midge, midge या ऑटर, कुछ भी लिख दीजिए। Why was the speaker amazed? Because a midge, an otter was able to open up the tap of water. एक ऑटर भी पानी का जो टैप है वो ऑन कर सकता है, इसको देख के वो सरप्राइज हो जाता है। What characteristics of otter is being noticed here? That he likes water, likes to play in water. कि एक ऑटर को पानी में खेलना, पानी के साथ खेलना बहुत पसंद है। Make one sentence using the word trickled. तो the water trickled from the tap, मतलब आप अपने अपना खुद भी बनाइए। एक आंसर मुझे लिख के दीजिए कमेंट सेक्शन में, आप ट्रिकल से क्या आंसर बनाएंगे चैट सेक्शन में मुझे बताइए फटाफट से। Those who are watching, आप मुझे बताएंगे ट्रिकल से एक सेंटेंस बनाकर, ठीक है। ट्रिकल्ड फैलना, पानी। I dreaded the prospect of transporting Midge to England and to Camusfearna. Dread मतलब मुझे बहुत डर लग रहा था, ऐसा मेरे को एक चैलेंज की तरह लग रहा था कि मिज को इंग्लैंड और कैमसफियरना कैसे लेके जाना है। Now mention two characters in the line. I बोले तो हमारा राइटर और मिज बोले तो ऑटर। कर देंगे दोनों कैरेक्टर्स। आई मतलब poet. Why was the speaker tensed? Because he had to transport Midge to England. Which route did he the writer take to reach England? तो सबसे पहले वो बसरा से, इराक से कहाँ जाता है? पेरिस, और फिर पेरिस से कहाँ जाता है? लंदन, इंग्लैंड, लंदन, है ना। Okay, how did he manage to fly with Midge? So he decided that he would put him in a box. उसको एक बॉक्स में रखेगा और उस बॉक्स को लेके अपने नीज के नीचे रख के ही फ्लाइट में बैठ पाएगा। All right, so when I return there was an appalling spectacle. ये जो है आपका होमवर्क हो गया बच्चों। Write the meaning of the phrase appalling spectacle, surprising scene. आप मैं ये बता देती हूँ, बाकी के आप मुझे देना। This would be your homework for today. The chapter is done. मैंने आपको पूरी चैप्टर की एक्सप्लेनेशन बता दी है और सारे आरटीसी जो इंपॉर्टेंट थे सब मैंने कवर कर दिए हैं, ठीक है जी। तो चैप्टर अगेन देखो, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं हमेशा बताती हूँ स्टार्टिंग में कि कौन सा इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं। ये तो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, वैल्यू कुछ है नहीं इस चैप्टर के अंदर क्योंकि एक रियल अकाउंट है। RTC I don't think so कि इसमें से आएगा, बट शॉर्ट क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं। एक तो कुछ आ जाएगा पेट से रिलेटेड, या हो सकता है कि किसी और चैप्टर के किसी पेट को ले लिया जाए और इस चैप्टर के इस पेट को ले लिया जाए और एक मिक्स्ड कन्वर्सेशन बना दी जाए, ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है। तो कर लो तैयारी अच्छे से। I will meet you in the next video. Till then bye everyone and take care.